लोग आपकी कक्षा दस के अध्याय चार में नीति शीर्षक से कुछ दोहे हैं, जिनकी रचना बिहारी जी ने की है। इसके छठवें पद्यांश की व्याख्या सीखते हैं। बहुत ही सरल है। चलिए सबसे पहले हम लोग इसमें आए हुए सभी शब्दों के अर्थ को देख लेते हैं, फिर व्याख्या सीखते हैं। बुरौ बुरौ माने बुरा व्यक्ति, बुराई वही रहेगा। जौ यदि, तजय छोड़ दे, तो तो भी, चित्तु चित्तु माने होता है मन या हृदय, खरौ मतलब अत्यधिक, डरात मतलब डरता रहता है, ज्यो माने जिस प्रकार, निकलंक माने होता है निष्कलंक या निष्कपट। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए एक चीज़, निष्कलंक यानी कि निकलंक जो लिखा है निष्कलंक से ही बना है। इसका मतलब ये होता है कि हमारे जो ज्योतिष शास्त्र हैं, जो हमारी ज्योतिर्विद्या है, वो कहती है कि जिस दिन चंद्रमा में जो काला दाग आपको दिखाई देता है, अगर वो काला दाग हट जाए, चंद्रमा एकदम साफ हो जाए, तो उस दिन पृथ्वी पर उथल पुथल जरूर होती है, पृथ्वी पर विनाश होता है। ठीक है। और मयंक माने चंद्रमा होता है। लख माने देख कर, गणना मतलब गणना करना अर्थात आकलन करना, आकलन करना, अन, अंदेशा लगाना जिसको कहते हैं। लोग वही रहेगा। उत्पात का मतलब होता है अनिष्ट, अनिष्ट नुकसान जिसको आप कहते हैं। ठीक है, तो सभी कठिन शब्द हो गए। अब हम लोगों को इसकी व्याख्या सीखनी है। हम लोग व्याख्या करें इसके पहले थोड़ा सा संदर्भ और प्रसंग की बात कर लें, क्योंकि संदर्भ और प्रसंग भी पूछा जाता है। तो यदि संदर्भ की बात करें तो जो नीति का मैंने पहला भाग पढ़ाया है वहाँ पे संदर्भ मैंने बताया था और वही संदर्भ इसके लिए भी होगा, तो आप पहले भाग से देख लीजिए। प्रसंग बार बार बदलता है, तो चलिए प्रसंग हम लोग लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं, यदि कोई बुरा व्यक्ति बुराई छोड़ भी दे तो भी लोग उस पर विश्वास नहीं करते हैं और उससे भयभीत ही बने रहते हैं। और आपका जो प्रसंग है वो पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले अपनी तरफ से थोड़ा सा जोड़ के लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में बिहारी जी कहते हैं, इतना अपनी तरफ से जोड़ लीजिए। देखिए व्याख्या मैं जैसे बताता हूँ वो समझाने के लिए तो होता ही है, लेकिन मैं इस तरह से बताता हूँ कि आपको कॉपी में भी उसी तरह से लिखना है ताकि आपको लिखने में दिक्कत ना हो। ठीक है, तो चलिए एक बार फिर से देखिए, आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में बिहारी जी कहते हैं, आ जाइए काव्य पर। बिहारी जी कहते हैं, बुरा व्यक्ति बुराई को यदि छोड़ भी दे तो भी, अब अपने जोड़ लीजिए लोगों का, इतना फिर अपने जोड़िए, लोगों का मन अत्यधिक डरा रहता है और उस पर विश्वास नहीं करते हैं। इतना फिर अपने जोड़िए, उस पर विश्वास नहीं करते हैं। जिस प्रकार निकलंक अर्थात निष्कलंक निष्कपट चंद्रमा को देखकर लोग लोग अनिष्ट होने का अंदेशा लगाने लगते हैं या अन, अनिष्ट होने की गणना करने लगते हैं और आपकी जो व्याख्या है वो पूरी हो जाएगी। चलिए, यदि कहीं नहीं समझ में आए तो एक बार फिर मैं जल्दी से बता देता हूँ। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं, बुरा व्यक्ति बुराई को यदि छोड़ भी दे तो भी लोगों का, इतना अपने जोड़े, लोगों का मन अत्यधिक डरता रहता है और उस पर विश्वास नहीं करते हैं। जिस प्रकार निष्कलंक चंद्रमा को देखकर लोग अनिष्ट होने का आकलन करने लगते हैं और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।